क्लास नंबर कौन सी है? क्लास नंबर पाँच है। मैं सबका कमेंट देख रहा हूँ, थोड़ा सब्र रखें, मैं बोलूँगा कमेंट। क्लास नंबर पांचवा है, S T E T maths specially. Okay ठीक है भैया, जीरो लेवल से, बिल्कुल शुरू से, जिनको मैथ में कुछ भी नहीं आता है, मैथ का यम नहीं आता है, जोड़ घटाना गुणा भाग नहीं आता है, सब्जी नून तेल हल्दी मिर्चा खरीदना नहीं जानते हैं, वो भी सीख जाएंगे। शालिनी उपाध्याय कमेंट आपका आ रहा है, Shreyansh Anil, NCC pro, Madhuri Singh, Anupam, Parveen Shukla, Prachi Rathore. कुछ लोगों के कमेंट आप सबको नहीं दिख रहे होंगे तो आप परेशान ना रहें, मुझे सारे कमेंट हाइड दिख रहे हैं, कुछ कमेंट हाइड होते हैं जो पब्लिक नहीं होते हैं। शिवानी राय जय हिंद। जेबे नहीं कहाँ रखें, जाने दो। तो पिछली क्लास में हमने क्या स्टार्ट किया था? इकाई अंक ज्ञात करना। इकाई अंक में आज कुछ और आगे बढ़ते हैं। अगर आप लोगों को याद है तो पिछली क्लास में मैंने चार टॉपिक बताए थे इंपॉर्टेंट। एक बार मैं उन टॉपिक को पढ़ दे रहा हूं, आप सुन लीजिए, ठीक है। पिछली क्लास में मैंने चार इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको लिखवाए थे, आप लोगों ने लिखा रहा होगा। वो टॉपिक कौन कौन थे? नंबर एक टॉपिक था, अगर समस्त विषम संख्या का गुणा करें, अगर समस्त विषम संख्या का गुणा करें तो उनका इकाई अंक सदैव पांच आता है। कितना आता है? पांच। दूसरा टॉपिक यह था कि अगर समस्त सम संख्या का गुणा करें तो उनका इकाई अंक हमेशा शून्य आता है। कितना? जीरो आता है। यह दूसरा टॉपिक था, मतलब पॉइंट था, है ना। तीसरा पॉइंट आपने पढ़ा था मेरे भाई कि समस्त अभाज्य संख्याओं का अगर गुणनफल ज्ञात करेंगे, समस्त अभाज्य संख्याएं, तो उनका इकाई अंक हमेशा जीरो आता है। कैसे? देखिए, समस्त अभाज्य संख्या, तो साथी मेरे समस्त अभाज्य संख्या पढ़ने के लिए पहले आपको अभाज्य और भाज्य संख्या आनी चाहिए। बोलो, आना चाहिए ना? तो आप सभी सबसे पहले ये जान लीजिए कि भाज्य और अभाज्य क्या होती है। भाज्य संख्या जिसे इंग्लिश में कंपोजिट नंबर बोलते हैं, अभाज्य संख्या जिसे इंग्लिश में प्राइम नंबर बोलते हैं। देखिए, ऐसी संख्या जिसके दो से अधिक गुणनफल होते हैं, यानी मोर देन टू फैक्टर, वो कंपोजिट नंबर या भाज्य संख्या कहलाती है। जैसे अगर मान लीजिए फोर्टीन, फोर्टीन के फैक्टर हो सकते हैं वन, टू, सेवन और फोर्टीन, यानी इसके चार गुणनफल है, है ना। गुणनफल तो आपको अच्छे से पता होगा फैक्टर क्या होता है, ये मैं बहुत पहले पढ़ाया हूँ जीरो लेवल में। नहीं पढ़े हैं तो चैनल पे वीडियो पढ़ा जाके देखिए, पढ़िए। और देखिए अभाज्य संख्या क्या होती है, जैसे मान लो 19, इसके फैक्टर सिर्फ एक है और 19 है, यानी वो खुद होगी और एक वन होगा बस, उसका और कोई दूजा साथी नहीं होगा। मैंने आपको इसका एग्जाम्पल बताया था BASIC_MATH, वो पतिव्रता वाली और मॉडर्न जमाने की नारी वाली, है ना, जो कहती थी आजा मेरे बाल माँ तेरा इंतजार है, और आज आना हो तो आजा, नहीं तो दूसरा तैयार है। सुने हो? ये तो फिलहाल मजाक की बातें थी, लेकिन यहाँ पे आपको मैं ये समझाना चाहता हूँ कि ये पतिव्रता वाले में मैंने आपको बताया था कि जो वो दोनों, सिर्फ वो दोनों, बाकी तीसरा नहीं, वो नहीं। आपने सुना होगा भाई हाई कोर्ट ने फैसला दिया था कि पति पत्नी के बीच वो भी रह सकती है, जो लोग न्यूज वगैरह सुनते हो जानते होंगे, है ना। तो वो का मतलब समझ गए इसमें, लेकिन वो नहीं रहेगा, सिर्फ दो बस। इसमें वो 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 सब रहेंगे। देखो जैसे इसमें कोई भी नंबर लिया 23, तो 23 का फैक्टर एक तो 1 होगा, एक 23 होगा बस, बाकी तीसरा नहीं। समझ गए? तीसरा नहीं, सिर्फ दो ही रहेंगे। एक तो वो संख्या खुद रहेगी और एक 1। इसको मैंने समझाया था ना, एक वो खुद रहेगी, एक उसका हस्बैंड, लेकिन वो नहीं रहेगा। इसमें वो भी रहेगा, समझ रहे हो? और वो कितने रहेंगे? 2 4 6 5 8, कोई लिमिट नहीं है। जैसे देखिए इसमें एक तो संख्या ये 1 है, एक ये खुद है, बाकी वो इसमें कितने हैं? 2 हैं। अब समझ गए ना? अब भूलना नहीं कभी लाइफ में। ये इसमें कुछ हँसी मजाक की बातें अपनी जगह हैं, लेकिन याद रखना इसको कि भाज्य अभाज्य क्या होती है, जिसमें वो खुद संख्याएँ हों, यानी वो हो नंबर जिसकी बात की जा रही है उसका गुणनखंड और एक 1 हो बस, बाकी और कोई ना हो, तीसरा ना हो उसमें, तो वो अभाज्य होती है। इसमें और ज्यादा बताने की जरूरत नहीं। एक चीज और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सबसे छोटी अभाज्य संख्या मेरे भाई, सबसे छोटी अभाज्य संख्या 2 होती है, स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर 2 होती है। And smallest, smallest composite number, सबसे छोटी भाज्य संख्या 4 होती है, याद रखना। हम्म, पक्का समझ गए? अब आगे समझिए, समझिए। ये बताइए वन, वन क्या है, भाज्य है कि अभाज्य है?
शालिनी पांडे, ये कभी कभी नहीं समझ में आता है, रोज पढ़ना पड़ता है तब आता है। रेगुलर क्लास में आएंगे तो आएगा, रेगुलर क्लास में आइए, आज पांचवी क्लास है ना, और इसके लिए आपको जीरो लेवल मैथ भी देखना जरूरी है अगर आपका बेसिक कमजोर है, क्योंकि मैं PVR study Allahabad channel पर BASIC_MATH की 2000 क्लास पढ़ाया हूँ। चैनल पे अलग अलग प्लेलिस्ट में बनी है, जाके उनको देखिए। ओके, ये थोड़ा गंदा गंदा लिखा है, इसको मिटा दो, थोड़ा अच्छा कम लग रहा है, इज्जत का भी ख्याल रखो थोड़ा। चलो, कोई बताया नहीं वन। गौतम जी कह रहे हैं कि ना अभाज्य है ना ही भाज्य है। अश्विनी कुमार बोल रहे हैं कि अभाज्य है। धीरज, राकेश, हाँ बिल्कुल सही, ये ना तो भाज्य है ना अभाज्य है। जैसे आपने देखा होगा जो लोग ताली पीटने वाले, देखो चल निकाल 500 निकाल, उन्हें क्या बोलते हैं? शुद्ध भाषा में थर्ड जेंडर बोलते हैं ना, ट्रांसजेंडर ऐसे कुछ कहते हैं क्या शायद, जो भी। तो वो ना मेल होते हैं ना फीमेल होते हैं, क्योंकि उनमें मेल की भी पूरे गुण पर गुण नहीं होते, फीमेल के भी पूरे नहीं होते हैं, वो तीसरी कैटेगरी के होते हैं। तो यहां पर वन को आप उसी कैटेगरी में रख सकते हो। फिलहाल इसकी गौर बेइज्जती हो रही है, लेकिन वो अलग बात है, आप समझ गए ना। यानी ना ये भाज्य है ना अभाज्य है, क्योंकि भाज्य के लिए दो गुणनखंड, सॉरी अभाज्य के लिए कम से कम दो गुणनखंड चाहिए। जैसे मैंने कहा ना, पति पत्नी और तीसरा ना हो। और भाज्य वाले में क्या कहा था कि पति पत्नी तो रहे लेकिन वो भी रहे साथ में, लेकिन इसके तो वो भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, अकेले है बेचारा ये तनहा सा, तो इसके ऊपर कोई रूल लागू नहीं होता है। ये वन जो है ये अकेले ही रहता है, इसके गुणनखंड में क्या करोगे, इसका फैक्टर सिर्फ वन ही तो होगा ना, और कोई तो होगा नहीं, ये अकेले ही है। जैसे अगर अभाज्य में ले लोगे 19, इसमें भी देखो दो हो जा रहे हैं, लेकिन इसका एक है, तो इस वजह से ये ना तो भाज्य की श्रेणी में आता ना अभाज्य की श्रेणी में आता है, ये थर्ड श्रेणी में चला जाता है। तो आप इसे कहीं भी पूछा जाएगा तो याद रखना, ना ही भाज्य है ना अभाज्य है, ठीक है। हम्म, कम से कम दो गुणनखंड चाहिए। उसी तरह से जीरो को भी आप कह सकते हो, क्योंकि जीरो को भी इसी तरह से रूल होगा, है ना। तो जो ये भाज्य अभाज्य की कहानी है वो शुरू होती है दो से। कहां से? दो से, ठीक है। बहुत से बच्चे जो परेशान होते हैं, यहाँ पर मैं नंबर लिख दे रहा हूँ, क्योंकि जब तक टेक्निकल टीम के द्वारा हमारे स्क्रीन पर नंबर नहीं लगते हैं तब तक मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ। तब तक के लिए आप लोग इस पे व्हाट्सअप या कॉल वगैरह करके जो भी आपकी पूछताछ है कर सकते हैं।
चलिए अब क्या करना है भाई, भाज्य भाज्य क्लियर हो गया। हाँ, तो जो मैं पॉइंट कल आपको बताया था उसको थोड़ा और क्लियर कर देता हूं। मैंने कल पॉइंट एक बताया था, उस पर चलते हैं पॉइंट नंबर सी पर। कल मैं इसको पढ़ाया हूं, अगर आपने कल का क्लास देखा है तो ठीक है, नहीं देखा तो जाके पहले इसको देखिए। पिछली क्लास नंबर चार में मैंने point A B C D लिखवाया था, तो मैं सी नंबर डिस्क्राइब करूंगा, आप उसको स्पष्टीकरण दूंगा, आप क्लियर हो जाए आपको। एक चीज और इसमें समझ लीजिए, गौतम पटेल जी सही बात बोल रहे हैं आप। दो एक ऐसी संख्या है जो रावण की नगरी में विभीषण की तरह है, यानी लंका में जैसे विभीषण जी थे, पूरे सब राक्षस प्रजाति के थे, सब रावण की जय जयकार बोलते थे, विभीषण जी जय श्री राम बोलते थे। तो वैसे दो है, दो है तो भाज्य की कैटेगरी में, भाज्य नहीं भैया सम, दो जो है वो सम की कैटेगरी में है, सम संख्या है, लेकिन सम होते हुए भी अभाज्य है। सम होते हुए भी क्या है वो अभाज्य है। बस यही दो ही एकमात्र ऐसी संख्या है जो सम भी है और अभाज्य भी है। अगर कहीं पूछा जाए कि वो कौन सी ऐसी संख्या जो सम है लेकिन अभाज्य भी है, तो वो सिर्फ दो है बस, और ऐसी कोई संख्या नहीं है। ठीक है, पॉइंट नंबर सी पे आइए। मैंने लिखवाया था समस्त अभाज्य संख्याओं के गुणनफल का इकाई अंक जीरो होता है। समस्त अभाज्य संख्याओं का इकाई अंक क्या होता है? जीरो होता है। सॉरी, गुणनफल का इकाई अंक जीरो होता है। समस्त अभाज्य संख्याएं की बात करें तो दो से शुरू करोगे। समस्त अभाज्य संख्याएं याद रखना है, यहां पे पॉइंट क्या है, समस्त अभाज्य संख्याएं। ठीक है, समस्त का मतलब ये नहीं कि दो ले लो, इधर दुकान लगा लो तुम उधर लगा लो, नहीं, सब संख्या लिखो जितनी एक तरफ से। शालिनी जी नंबर ऊपर दिया है ना, उस पर कांटेक्ट करिएगा, निवेदन है, अभी बातचीत नहीं, थोड़ा लास्ट में मैं बात करूंगा, लेकिन क्लास खत्म हो जाता। दो तीन पाँच सात अभाज्य की बात हो रही है तो नौ नहीं होगा, ग्यारह तेरह डॉट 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 अनंत। इनको अगर आप मल्टीपल करोगे तो इनका इकाई अंक जीरो आएगा। सबको करना है लेकिन भाई सिंपल सी बात है यार, दो का अगर किसी भी संख्या में आपने गुणा कर दिया, जैसे देखो दो पंचे दस, तो जीरो आ गया बीच में ना, अगर शून्य आया मतलब आग लगी, अगर आग लग गई कूड़े करकट में तो भी राखी हो जाएगा, और अगर बड़ी बेशकीमती फर्नीचर वगैरह सोफे गद्दा बेड सामग्री वो भी रखी हो जाएगा। तो वैसे क्या है, अगर इसमें दो और पांच का कहीं भी मिलन हो जाएगा तो सब जीरो हो जाएगा, पक्का सब जीरो हो जाएगा, चाहे जितनी बड़ी संख्या हो। देखो करके दिखा देता हूं, दो का तीन में गुणा करो छः, दो तिहाई छः, छः पंचे तीस, तीस सत्ते दो सौ दस ना, बोलो दो सौ दस हुआ।
अभी बताओ भाई साहब, अगर इसमें एक जगह कहीं जीरो आ गया है लास्ट में, तो इसमें अब तुम किसी भी संख्या से गुणा करो, इसको कभी सुधार नहीं सकते हो। मतलब ऐसा कभी नहीं कर सकते हो किसी संख्या से गुणा करके कि उसका अंतिम अंक जीरो ना आए। जिस तरह से नीम की जड़ को गुड़ और घी से सींचने पर भी मीठा नहीं किया जा सकता है, जिस तरह से नीम की जड़ को गुड़ और घी से सींचने पर भी मीठा नहीं किया जा सकता है, उसी तरह से किसी इंसान या जानवर की प्रवृत्ति जो उसे जन्म से ही मिली है, उसके संस्कारों में घुली है, उसे कभी बदला नहीं जा सकता है। मैंने ये एक बात का बताया बीच में, क्या जरूरी थी? इसलिए बताया कि ये इसकी अब जन्म सिद्ध प्रवृत्ति बन गई है, इसको कभी बदला नहीं जा सकता किसी भी संख्या से गुणा करके। समझ गए ना? इसमें अब किसी से भी तुम गुणा करोगे लास्ट में जीरो जरूर आएगा, पक्का जीरो आएगा। ग्यारह से कर लो, तेरह से कर लो, उन्नीस से कर लो, लास्ट में जीरो आएगा ही आएगा। आप ब्रह्मा भी नहीं बदल सकते, कह सकते हो, है ना? तो ये पॉइंट क्लियर हो गया सी नंबर। जो कल नहीं लिखे थे वो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। कल की चौथी क्लास जरूर देख लेंगे। सुपर टेट में अच्छे नंबर नहीं मिलेंगे, पूरे के पूरे पूर्णांक मिलेंगे, टेंशन मत लेना, बस देखना शुरू से। जिनको थोड़ा कम समझ में आ रहा हो वो PVR study ऐप में जा करके बूस्टर बैच ले लें, खुद को बूस्ट कर लें एक बार बेसिक से एकदम, उसमें थोड़ा और ये पोस्टमार्टम करके दिखा दिया जाएगा। तो पॉइंट एक बार रिपीट कर देता हूं। सी नंबर कल का क्या था? समस्त अभाज्य संख्याओं का गुणनफल सद समस्त अभाज्य संख्याओं के गुणनफल का इकाई अंक सदैव जीरो होता है। समस्त अभाज्य संख्याओं के गुणनफल का इकाई अंक सदैव जीरो होता है। अब पॉइंट नंबर डी पे चलते हैं। पॉइंट नंबर डी कल मैंने लिखवाया था पिछली क्लास में, इसकी प्लेलिस्ट भी बनी है, आप वहां से भी जाके देख सकते हो। अगर नहीं शो कर रही है तो अभी दस क्लास हो जाएगी तो शो करने लगेगी, अभी छह बाय पांच क्लास हुई है। राहुल कमेंट आपका आ रहा है, कृष्णा वर्मा जी मेरा नाम rajkumar यादव है, अपना सांग, हाँ सबके लिए है बाबू, जिनको बेसिक सीखना सबके लिए है। पॉइंट नंबर डी देखो, पॉइंट नंबर डी मैंने लिखवाया था, समस्त विषम अभाज्य संख्याओं के गुणनफल का इकाई अंक सदैव पांच होता है। जाके पिछली क्लास देख लो, समस्त विषम अभाज्य संख्याओं के गुणनफल का इकाई अंक सदैव पांच होता है। विषम अभाज्य कहोगे विषम अभाज्य का है? देखो दो की वजह से एक नया नियम बनाना पड़ रहा है, यानी दो को छोड़ दिया जाए तो जितनी अभाज्य संख्याएं हैं विषम और अभाज्य बोल रहा है, तो भैया अभाज्य तो शुरू दो से होता था, दो को जब तुम छोड़े दोगे तो क्या होगा, तीन, पाँच, सात, नौ नहीं लेना, नौ अभाज्य नहीं है, विषम तो है लेकिन अभाज्य भी होनी चाहिए। ग्यारह, तेरह, dot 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 करके देख लो, इनका इकाई अंक सदैव कितना आएगा, पांच आएगा। समस्त करना याद रहे, एक चीज यहां ध्यान देना, आप एक या दो संख्या का गुणा नहीं करोगे, नहीं तो तीन और दो ले लो, कह दो कि तो पंद्रह हो रहा है, हाँ यहाँ तो ठीक है गुरुजी, लेकिन तुम यहाँ गड़बड़ बता रहे हो कि ग्यारह और सात का गुणा कर रहे हैं तो सतहत्तर आ रहा है, हाँ, और आप तो कह रहे हो कि इनका गुणा करेंगे तो इकाई अंक पांच आएगा, यहाँ तो सात आ रहा है, काहे गलत कर रहे हो? तो लाइन पे ध्यान दीजिए, समस्त, यहाँ समस्त बोला जा रहा है, सब जितनी है विषम अभाज्य संख्या उनका गुणा करना है, ना कि आपको दो निकाल के कर देना। जैसे होता नहीं, कोई टीचर क्लास में पढ़ा रहा है, बीच में अबे तबे बोल दिया, या ये लोग डंडा जब करना शुरू कर देते हैं ना तो कुछ उल्टा पुल्टा बोल दिया, तो क्या करते हैं लोग, पांच सेकंड की क्लिप काट लिए, दस सेकंड की, फिर क्या कहेंगे, देखो फलानमा गुरुजी तो गरियावत रहे हो, समझ रहे हो? ऐसे देखे हो बहुत सारे लोगों का वायरल होता है, या फिर कोई भी न्यूज का वीडियो आप देखिए, किसी का बयान वगैरह लोग काट लेते हैं, दस सेकंड काट लेंगे, उसको वायरल कर देंगे, लेकिन नियम नहीं पढ़ते वो। यहाँ कहा जा रहा समस्त, अगर तुम समस्त नहीं करोगे तुम्हें समझ में नहीं आएगा, तो वैसे लोग करते हैं। तो वैसे यहाँ पर नहीं करना कि थोड़ा सा इतना ले लो उसी में लेके गाओ, अधूरा ज्ञान खतरनाक होता है। समस्त विषम अभाज्य संख्या की बात हो रही है मिस्टर गौतम पटेल जी, तो नौ अभाज्य है क्या? नौ अभाज्य है क्या? नहीं ना। आप नौ ले लोगे तो आगे चल के जितनी भी संख्याएं हैं जो विषम हैं और अभाज्य नहीं, सॉरी भाज्य है, उनको भी लेना पड़ेगा, तो बात आगे चल के बात गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से आपके जो पॉइंट हैं वो सब क्लियर हुए, आप इनका सबका गुणा कर लेना, ठीक है, हो जाएगा। ये सारे पॉइंट क्लियर होते हैं, इनको हटाइए अब, ये समझने के लिए थे बस, जो लोग ध्यान से समझे होंगे उनके लिए ठीक है। आगे अगला पॉइंट क्या है, ये सारे पॉइंट हो गए थे। हम्म, सम विषम हो गया, भाज्य भाज्य हो गया ना। अब मुझे आप लोग बताओ एक एग्जांपल छोटा सा, बीस और तीस के बीच में कौन कौन सी संख्या अभाज्य है, बोलिए।
शालिनी बोल रही हैं कि व्हाट्सएप पर रिप्लाई नहीं देते। शालिनी जी आपके जैसे हजारों बच्चे मैसेज करते हैं, हर घंटे सौ दो सौ मैसेज आते हैं, ठीक है। तो रिप्लाई मिलता है लेकिन बारी बारी मिलता है। जैसे लंगर की लाइन देखे लगती है ना, बारी बारी मिलता सबको, वैसे ही। तो तुरंत आप मैसेज करोगे, ये पर्सनल मैसेज, पर्सनल नंबर नहीं हमारा कि हाय कैसे हो क्या कर रहे हो तो मैं तुरंत बता दूं। तुरंत तो मैं अपनी वाली को नहीं बताता हूँ, आप लोग की तो बात अलग है, फिलहाल है नहीं कोई। चलो देखो आगे बात करते हैं। हाँ मतलब की बात मैंने पूछा है क्वेश्चन, उसको बताओ, ये सब बात छोड़ो, लेकिन समझ लो बस। मेरा एक का मतलब होता है कि आपको समझ में आना चाहिए, कैसे भी समझ में आए, कैसे करके भी आए। धन्यवाद भैया, अपना सांग नाम बता देते तो अच्छा रहता, अपना सांग बोलने में बेइज्जती होती मुंह की। हाँ अब अलग पॉइंट चेंज करते हैं, ठीक है। मेन हेडिंग में लिखिए घात में इकाई अंक, घात में इकाई अंक, ये पॉइंट नंबर सेकंड है। मैंने जब स्टार्टिंग में आपको इसको कैटेगरी वाइज डिवाइड किया था तो आपने देखा होगा, उसका सेकंड है ये, घात में इकाई अंक। ए, थोड़ा ढंग से लिख ला, इंग्लिश में इसको आप बोलेंगे unit digit in exponential form. English मुझे थोड़ा कम आती है ढंग से, लेकिन फिर भी कोशिश करता हूँ। यूनिट डिजिट इन एक्सपोनेंशियल, मैं अपने हिसाब से पढ़ रहा हूँ, सही लिखा हूँ ना? आ, सही है फॉर्म। ओके चल भैया आ जाओ फटाफट। अब एक अलग टॉपिक है, एक अलग पॉइंट है, इसमें मजा आएगी। जैसे अगर मैं क्वेश्चन करूं कि सात की घात तीन में इकाई अंक क्या होगा, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, SUPER TET में पूछे गए प्रश्न है। गौतम जी बहुत अच्छे, वेरी गुड। कृष्णा वर्मा गलत है बच्चा तुम्हारा, ठीक है। अश्वनी का भी गलत है। यहां विषम संख्या की बात की गई थी, अभाज्य, सॉरी विषम की नहीं अभाज्य की बात की गई थी ना। सिर्फ विषम की बात की गई होती तो तुम लोग का सही है। अश्वनी का, उनका गौतम का सही है, ठीक है गौतम वेरी गुड। यहाँ पे बहुत सारी चीजें समझनी है। देखिए मैं पढ़ रहा हूँ, पहले सुना रहा हूँ पॉइंट, आप समझिए, फिर हम इसका आंसर करवाएंगे। अगर छोटी छोटी गिनती है तो इनका तो आप लोग टोल मटोल के कर लोगे, ज़्यादा कुछ बुझाना है नहीं। आप कहोगे कि गुरुजी तो सात गुणा सात गुणा सात होता है, सात सता उनचास सत्ते नौ नौ इक्यासी, उनचास सत्ते कितना होगा? सात नौ तिरसठ, सात चौक अट्ठाईस, तीन सौ तिरालीस होगा क्या? होगा। यानी आप कहोगे इकाई अंक क्या है? तीन है। बिल्कुल सही बताया आपने गौतम पटेल जी। यदि किसी दी गई संख्या का जो लास्ट का अंक है जीरो, वन, फाइव एंड सिक्स होता है तो उसका जो इकाई अंक है वो हमेशा क्या होता है? वही संख्या होती है। घात उस पर चाहे जितनी लगी हो, चाहे दो चार करोड़ लग जाए तो कोनो फर्क नहीं पड़ता है। अभी सब बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप, समझिए। ये हो गया, समझ में आया? तो गौतम पटेल जी ने एक कमेंट जो किया है उसे आप लोग ध्यान दीजिए, उन्होंने बहुत सही रूल लिखा हुआ है, ये सही है, इसे आप लोग चाहें तो नोट कर सकते हैं। मैं कमेंट को पिन कर दे रहा हूं, ठीक है। यदि किसी संख्या का इकाई का अंक जो है जीरो, वन, फाइव या सिक्स हो तो उस पूरी संख्या का इकाई अंक जो है वही सेम संख्या होती है, उसकी घात चाहे जितना हो। जैसे इसमें इकाई अंक की बात करें तो तीन है। वैसे जो रूल मैं बता रहा हूं अभी एक मिनट में, उसको सुन लीजिए। जैसे कोई नंबर मान लीजिए लिखा जीरो, इसकी घात अगर इतना लगी है, कहा जाए कि इसमें इकाई अंक बताओ तो कितना आएगा? अभी उस रूल के अकॉर्डिंग बताओ जो मैंने बताया। फिजिक्स 99 बोलिए, आप ही बता दीजिए। देखिए कमेंट में सबसे ऊपर मैंने एक कमेंट पिन किया है, उसे पढ़िए ध्यान से। अगर दी गई संख्या का लास्ट का अंक जो है वो जीरो है, वन है या फाइव है या सिक्स है, तो उसका जो आंसर है यानी इकाई अंक है ये बताना, ठीक है। तो उसका इकाई अंक क्या होगा? वही संख्या होगी। यानी कह सकते हो कि इसका इकाई अंक क्या होगा? जीरो होगा। इसकी घात कुछ भी है उससे कोई मतलब नहीं है, सम है कि विषम है, भाज्य है अभाज्य है क्या है, इससे कोई मतलब नहीं, ठीक है। अभी रूल बताएंगे मिस्टर जो आप बता रहे हैं, पहले रुक जाइए थोड़ा, इन लोगों को कुछ मतलब की बात बताने दीजिए। अभी पॉइंट है पॉइंट सब बता देंगे, बचेगा क्या? पहले कुछ बेसिक भी तो बताना है, समझ गए ना? एक और एग्जाम्पल देख लीजिए, ये आपको याद रखना है, इसमें क्वेश्चन को हल करने की जरूरत नहीं है, परीक्षा में कुछ भी नहीं करना है, याद रखना जीरो वन फाइव सिक्स बस। जैसे देखो one nine zero five three two one, इसकी घात अगर लगी है इतना, तो इसका आंसर क्या होगा?
इसका लास्ट का जो डिजिट है वो क्या है, वन है ना। तो अगर अभी मैंने बताया ना जीरो वन फाइव सिक्स होगा तो उसका इकाई अंक हमेशा वन होगा, मतलब वही संख्या होगी जो यहाँ रहेगी। जैसे इसमें इकाई अंक जीरो है, इसका आंसर भी जीरो है, इसका आंसर क्या वन है। इसी तरह से अगर इस पर पाँच कर दिया जाए तो उसका आंसर क्या हो जाएगा, पाँच। अगर इसमें छः कर दिया जाए तो इसका आंसर भी क्या हो जाएगा, छः। लेकिन ध्यान रहे ये सिर्फ इन्हीं चार गिनतियों के लिए है, चच्चा लोग नहीं तो कहो कि चाहे जो आ जाए हम यही कर देंगे, काहे बताया। हाँ, तो ये सिर्फ इन्हीं चार गिनती के लिए है, सबके लिए नहीं है। सोनाली आ रहा कुछ समझ में? हूँ हाँ भाई, गुजराती लोगों को कुछ आ रहा है तो उन्हें कुछ समझो कि ना समझो? अरे मैं धीरे धीरे बोलने की कोशिश कर रहा हूँ। अब चलिए कुछ पॉइंट पे हमें चलने दीजिए, कमेंट देखेंगे तो हम भटक जाएंगे कमेंट के चक्कर में। हाँ तो सुनिए, <clears throat> किसी भी संख्या का अगर उसी संख्या में बार बार गुणा करें तो हर चौथी बार जो है उसका इकाई अंक उसी संख्या का इकाई अंक प्राप्त होता है। तो हम दी गई संख्या की घात को चार से भाग करेंगे और फिर जितना शेषफल आएगा उसकी दी गई संख्या के लास्ट अंक की घात लगा करके उत्तर प्राप्त करते हैं। ये उसके लिए है जिसमें जीरो वन फाइव सिक्स लास्ट में ना रहे तब, समझ रहे हैं ना। लेकिन अगर लास्ट का डिजिट जो है जीरो वन फाइव सिक्स है तब आपको ये सब अचरा पचरा कुछ नहीं करना है। चलो भैया, तो जरूरी थोड़ी है, किस्मत खराब रहती है तो ऊंट पे बैठ के बाजार जाओ तब वो कुत्ता काट लेता है। तो पेपर में हो सकता है जीरो वन फाइव सिक्स का एक ओवर करे तो क्या करोगे, तब क्या होगा। अब आइए सुनिए, इसको लिखवाएं, आपको समझा देंगे, आप लिख लीजिएगा, मैं बोल दूंगा एक बार फिर से, ठीक है, मैं लिखवाऊंगा नहीं, सुन लीजिए। सुनिए पहले क्वेश्चन सुनिए। जैसे मान लीजिए कि मैंने एक नंबर दिया, कौन सा नंबर दूं समझिए, जो मैं जो कहना जो चाहता हूं वो समझिए। उदाहरण, जैसे मैंने तीन के घात बारह लगाया ना, तो इसका इकाई अंक क्या होगा बताओ, इसका इकाई अंक क्या होगा?
देखो भैया, पहले तो मैं बेसिक बता रहा हूं क्योंकि ये एकदम छोटा सा क्वेश्चन है, तो बेसिक फंडा समझिए। मैंने ये कहा कि किसी भी संख्या का अगर उसी संख्या में बार बार गुणा करें तो हर चौथी बार उसका इकाई अंक उसी संख्या का इकाई अंक प्राप्त होता है, मतलब जो उस संख्या में रहता है। जैसे देखिए, अगर हम मान लीजिए इतना संख्या लिए ना, इसको चार बार गुणा करें, मतलब चार घात लगाएं, इस पे चार घात अगर लगी है तो इसका इकाई अंक नौ होगा, जो लास्ट में यही होगा। समझ में आया? हम्म, कोई डाउट? प्रीतम बाबू तुम्हारी गलती नहीं है, तुम पैदा ही गलती से हो गए हो, तो क्या करोगे अब। चलो सुनो, ये कमेंट कर रहे हैं कुछ अच्छा वाला। हाँ, तो क्या कह रहे थे कि कोई भी संख्या चौथी बार जब गुणा होती है तो उसका इकाई अंक वही संख्या का इकाई अंक प्राप्त होता है। जैसे देखिए, इसका मतलब क्या है कि आप इनको बारह बार गुणा करिए, तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ठीक है। अरे भाई बाहर निकल गई का है, यहाँ तक दिख रहा है ना, एक ठीक बाहर जा रहा है, तो इसको भी ले लो, ये अंदर कर लो, चलो हो गया। अब इनको गुणा करिए आपस में, इनको गुणा करो, चार बार गुणा करो आपस में, तीन त्रिका नौ, त्रिक सत्ताईस, तिया इक्यासी, और इक्यासी तिया कितना होगा, यहाँ पे आओगे बोलो, तीन एक कम तीन, तीन अठे चौबीस, दो सौ तिरालीस ना। इकाई अंक कितना आया बोलो, तीन आया ना, इकाई अंक तीन आया कि नहीं बोलो, आया ना। यानी वो संख्या जो यहाँ पे थी जिसका बारह घात लगा था, उसको जब चार बार गुणा किया तो ये चार बार गुणा करने के बाद पांचवीं बार पे उसका इकाई अंक क्या आया, तीन आया ना। इसी तरह से आप आगे करते जाओगे तो हर जगह यही मिलेगा, यानी चार बार करने के बाद पांचवी बार वो सेम गिनती आ रही। तो हम इसको पच्चीस बार काहे को करेंगे, क्या मतलब है करने का, फालतू का टाइम वेस्ट होगा ना। हमारे पास एक सुंदर सा ऑप्शन ये है कि हम एक काम करें, जो घात दी गई है आ, उसको यहाँ पे चाहे तो सूत्र लिख लीजिए आप लोग, सूत्र ऊपर लिख दूं, इधर साइड में लिख दें, यहाँ पे लिख लीजिए, साइड में सही रहेगा, सूत्र लिख लीजिए, आधार में इकाई अंक और लिखो आधार, लेकिन यार उधर साइड में सही नहीं रहेगा, पहले इसको मिटाता हूं, ये समझ गए ना आप लोग।
पहले एक एक बात समझ लीजिए, नहीं कंफ्यूज हो जाएंगे सब लोग। हाँ तो क्या करोगे, चार से पहले भाग करोगे, चार से भाग करोगे घात में, तो चार से भाग करोगे कितना आएगा बोलो, चार तीन बारह, तीन बार ना, शेषफल कितना आएगा जीरो, शेषफल आएगा जीरो ना। लेकिन एक चीज ध्यान रखना है, अगर शेषफल जीरो आ गया तो यहाँ पे थोड़ा नियम चेंज हो जाता है। शेषफल जीरो आ गया तो उसकी घात हमेशा चार मानी जाती है उस संख्या की, ठीक है, और उसको चार बार गुणा करके वही उत्तर आता है, ठीक है। तो यहाँ पर शेषफल अगर जीरो आ रहा है, अगर इसका शेषफल जीरो आ रहा है तो हम कह सकते हैं कि इसका जो आंसर होगा वो तीन की घात चार ही होगा, और तीन का घात चार बार गुणा करोगे तो तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस या इक्यासी यानी वन आएगा। बोलो वन आएगा कि नहीं, गुणा करके देखो सभी, बारह बार गुणा करो तीन का, ऐसे करते जाओ लास्ट में वन आएगा कि नहीं, ठीक है। यूनिट डिजिट यानी इकाई अंक कितना आएगा, वन आएगा इसका आंसर। लेकिन इसमें थोड़ा कम क्लियर हो रहा है क्योंकि पहले क्वेश्चन में ही जीरो आ गई घात, इसलिए आप थोड़ा सा गड़बड़ हो रहे हो। तो मैं एक और एग्जाम्पल देना चाहूंगा, सुन लीजिए आप लोग, फिर मैं बताता हूं। सुनिए एक और, हमारी कोशिश है आपको समझ में आए, क्लास चाहे जितनी चल जाए, चाहे पच्चीस ठी चल जाए, चाहे सौ ठी चल जाए, लेकिन समझ में हर किसी को आना चाहिए। एक और देखिए, जैसे मैंने नंबर लिख लिया वन फाइव थ्री, इसकी घात लगा दिया, ज्यादा नहीं सिर्फ तेरह बस। अब बताओ इसका इकाई अंक क्या होगा, यूनिट डिजिट बताइए क्या होगा, कोई बता पाएगा? हमें इतना बड़ा संख्या देखकर डरने घबराने की जरूरत नहीं है, कोई मतलब नहीं है। हमें सिंपल में क्या करना है, सूत्र लिख लीजिए, मैं यहां पे लिखवा देता हूं, जगह मिल गई। आधार का इकाई अंक, हाँ आधार का इकाई अंक और इसकी घात बटा चार, ये फार्मूला हो जाएगा। तो आधार का इकाई अंक क्या है भैया, तीन है, तो तीन और घात बटा चार का शेष, ठीक है। तो घात बटा चार यानी तेरह को चार से भाग करोगे तो कितना शेष आएगा, वन आएगा ना। तो ये इसका क्या है, वन, बस हो गया आंसर भाई साहब तीन। एक चीज और बताएं, सब लोग कैलकुलेटर लिए हो ना, जिनको कंफ्यूजन हो रहा है ना, तो एक काम करो, एक सौ तिरपन को तेरह बार गुणा करो, देखो लास्ट में तीन आएगा, करके देख लो। एक सौ तिरपन को तेरह बार गुणा करके देख लो। इसमें थोड़ा बड़ा हो रहा है तो एक और एग्जाम्पल अभी क्लियर कर देता हूं, थोड़ा आत्मसंतुष्टि मिल जाए ना।
सबको समझ में आ रहा है? बोलो एक बार। हाँ यस, पक्का आ रहा है। तो ये बताइए क्वालिटी तो बढ़िया है ना, कम तो नहीं है ना? थोड़ा बिट रेट और बढ़ा देता हूँ क्या? फिर वीडियो क्वालिटी आप लोगों की थोड़ा और ज़्यादा बढ़ जाएगी, लेकिन आप लोगों को मशक्क़त करनी पड़ेगी। ये लो मैंने बिट रेट बारह हज़ार कर दिया। अब अब वीडियो क्वालिटी और बढ़ जाएगी, साइज इसकी और बढ़ जाएगी, क्योंकि हमारे यहाँ लगा है सौ एम बी पी एस का ब्रॉडबैंड, तो हम इसको कितना भी हाई रेजोल्यूशन में आप तक पहुंचा सकते हैं। लेकिन अब आप अगर मोबाइल में देख रहे हो तो हो सकता है कम चले। जो लोग टीवी में देख रहे हैं या डेस्कटॉप में देख रहे हैं उनको और बेहतरीन मजा आएगा। चलो ये आंसर हो गया। और सिस्टम तो हमारा एकदम बब्बर शेर हो ही गया, अब कोई दिक्कत नहीं, इसको कितना भी बढ़ा दो, कितना भी हाई रेजोल्यूशन कर दो, सब खींच ले जाता है। ये एप्पल मैकबुक का कमाल है। बाकी डेल वगैरह में तो था ऐसा रोता था ना कि मेरा खुद गीला हो जाता था, मैं क्या कहूँ। और आगे चलो, अब देखो इसमें इसकी घात अगर मैंने सात कर दिया तब क्या होगा, इसका आंसर तब क्या होगा बताओ। आप देखो एकदम वास्तव में एकदम लग रहा है कि हाँ कुछ अलग दिख रहा है। बताइए, जवाब दीजिए। देखिए इसमें भी वही है, सिंपल है। आप घात को क्या करोगे, जो घात है उसको चार से भाग कर दो भैया, और जो शेषफल आए सात में चार से भाग करोगे तीन शेषफल आएगा, और जब आप तीन का घात तीन लगाओगे तो तीन त्रिक का नौ त्रिक सत्ताईस, इसका आंसर आएगा सात। इकाई अंक क्या आएगा सात। इसी तरह से मैं और भी क्वेश्चन करवा देता हूँ जी, क्योंकि कुछ लोग कहते हैं कि आप अभ्यास प्रश्न तो कराबे नहीं करता। एक और करिए और मुझे जवाब दीजिए फटाफट, आपको आना चाहिए। फोर थ्री टू वन, इसकी घात है अट्ठाईस। चलो इसका इकाई अंक कितना आएगा? क्वेश्चन तो देख ही रहे हो। अन्नू पांडे बिल्कुल सही। कृष्णा वर्मा, हाँ कृष्णा आओ जल्दी आओ, जल्दी आओ, हम ट्यूशन शुरू करने चल रहे हैं।
देखिए इसमें भी वही ट्रिक लगाइए, वही तरीका लगाइए, आप भले एक एक क्वेश्चन करिए लेकिन सीख जाइए। पहले जो संख्या दी है उसका लास्ट का अंक ले लीजिए, लास्ट का अंक वन है, इसकी जो घात है उसको फोर से डिवाइड करिए। तो जब आप 28 को 4 से डिवाइड करोगे तो चार सते अट्ठाईस, हाँ चार सते अट्ठाईस ना, सात बार जाएगा अट्ठाईस आ जाएगा, मतलब जीरो शेषफल आएगा। मैंने बताया था जब भी शेषफल जीरो आएगा तब आप इसकी घात चार लगाओगे, याद रखना बस। और वन को आप फोर बार मल्टीपल करोगे, चाहे तुम पचास बार कर लो, वन ही रहेगा। बताया था ना मैंने कि जिस तरह से नीम की जड़ को चाहे गुड़ और घी से सींचो रोज, लेकिन वो कभी मीठी नहीं होगी, उसी तरह से वन को चाहे जितने लाख संख्या से गुणा कर लो, कितना बार भी कर लो, वन ही रहेगा, वो बदलने वाला नहीं। लिख लीजिए, ये हो गया। एक और क्वेश्चन फिर इसी में लगे हाथ बता दीजिए। दो नौ जीरो पाँच सात, इसकी घात है वन नाइन सिक्स। हम्म चलो ये बता दो कितना आएगा, ट्राई करिए, ट्राई करिए इसको, फिर हम अगले पॉइंट पे चलते हैं, क्योंकि हमें ख़त्म भी तो करना, नहीं तो लोग कहेंगे कि तो एक क्या प्रश्न पकड़ लिया वहीं लगा रहा दिन भर, कहो यही कहेंगे ना आप लोग, तो कोई दिक्कत नहीं है। नहीं नहीं ठीक है गुरु, अब मस्त है, अब पढ़ाने में एकदम दिल से मजा आता है, क्योंकि अब ना सिस्टम वाली चकचक खत्म हो गई। पहले ना थोड़ा सा क्वालिटी बढ़ा दो, ये लैग करने लगा, आवाज़ फंस गई, वीडियो घिसमिस होने लगा, दिमाग कदाई बन जाता था। अब जितना हाई रेजोल्यूशन चाहो उतना हाई दिखाओ, कोई दिक्कत नहीं है, सब बराबर। ठीक है, तो ये खत्म हो गया। अब कौन कौन सा पॉइंट हमने खत्म किया? इकाई अंक, आधार। हम्म इसमें थोड़ा सा घात में आ, चार से भाग करने पर स्थिति के बारे में थोड़ा समझ लीजिए। लिखिए, घात में चार से भाग करने पर शेषफल की स्थिति, इसके बारे में थोड़ा डिटेल में समझ लेंगे इकट्ठा तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। देखिए इसमें संभव शेषफल जो आते हैं लगभग वो क्या क्या आते हैं। शेषफल आपने देखा होगा वन आया या टू आया या थ्री आया या जीरो आया। हम्म, अगर शेषफल वन आया तब तो उस संख्या की घात जो है लास्ट में वही रहेगी, ठीक है, ठीक है। और अगर शेषफल दो आया तब भी ठीक है, कोई बात नहीं, ठीक है। लेकिन शेषफल तीन आया तब भी कोई बात नहीं, बट अगर आपने चार से भाग किया घात को और शेषफल जीरो आया तब आप उस संख्या के इकाई अंक को जो घात लगाओगे वो चार लगाओगे। यहाँ पे इसको रिप्लेस करना है चार से, याद रखना। बस यही चीज आपको समझना है, बाकी सब ठीक है। समझ गए ना? कोई किसी का डाउट है, कुछ भी बातचीत करनी है, ऊपर नंबर दिया गया है उस पर आप संपर्क कर सकते हैं या कमेंट करेंगे तब भी वहां आपको नंबर मिलेगा। तो ये समझ में आया? इसका आंसर बताओ, मैं बताता हूँ, सुनो। क्लास का समय रात के आठ से नौ बजे है रेगुलर, रात के आठ से नौ बजे रोज रेगुलर है। जब क्लास लेट हो जाती है दस बजे चलती है, आज लेट हुई इसलिए दस बजे शुरू हुई। अब इसका लास्ट अंक पकड़ो सात, इसको चार से भाग करना है वन नाइन सिक्स को, शेषफल कितना आएगा भैया? हमें लगता है जीरो आएगा ना, शेषफल जीरो आएगा। चार चौक सोलह, तीन आया ऊपर छः, चार नौ छत्तीस। शेषफल जब जीरो आएगा तो ऐसी स्थिति में हम इसकी घात चार मानते हैं, ये बताया था ना अभी अभी बताया। हाँ, तो सात सता उनचास सत्ते तीन सौ तिरालीस, सात नौ तिरसठ, सात चौक अट्ठाईस, छः कितना है तीन सौ तिरालीस। फिर से सात से गुणा करोगे तो कितना हो जाएगा भाई साहब, सात त्रिक इक्कीस। देखो लास्ट में वन आ रहा है, पूरा गुणा करने की जरूरत ही नहीं, वन आएगा। सात त्रिक इक्कीस लास्ट में वन आ रहा है, पूरा मल्टीपल करने की कोई जरूरत नहीं है, वन आएगा आंसर, बस हो गया। लिख लीजिए जल्दी जल्दी से। देखिए रेगुलर अगर सारी क्लास देखेंगे तो सारी चीज़ें समझ में आएंगी। अगर आपने पांच क्लास छोड़ के छठवीं में जुड़े हैं सिर्फ तो नहीं समझ में आएगा। ना समझ में आए तो दिए गए नंबरों पर संपर्क करें, आपको सारी क्लास एक तरफ से मिलेंगी। तो ये हो गया। आगे क्या है, हाँ, इसके अलावा कम समय में अच्छे से पढ़ने के लिए आप PVR study ऐप में जाके SUPER TET का कोर्स इनरोल करें। वहाँ पर आपको एकदम वीआईपी सुविधा के साथ सारा कोर्स मिलेगा और कुछ अलग एक्सपीरियंस मिलेगा, बिना एडवर्टाइजमेंट के, बिना वीडियो खोजने के कोई लफड़ा नहीं रहेगा, सारा कोर्स इकट्ठा मिलेगा, डाउट तुरंत बताया जाएगा, हर चीज़ उपलब्ध रहेगा, ठीक है। चलो, जब भाग करने पर शेषफल जीरो आ जाए, इसको मैंने बता ही दिया। जब आधार में इकाई अंक जीरो, वन, फाइव या सिक्स रहे तब उसका उत्तर भी वही होता है जो उसका इकाई अंक रहता है। जैसे यहाँ समझ लीजिए, एक बार मैं फिर रिपीट कर दे रहा हूं, मेरी बात सुन लीजिए ध्यान से। लिखवाने वाला काम मैं अगली क्लास में आपको स्लाइड में दिखा दूंगा, आप स्क्रीनशॉट ले लेना बस, ठीक है। आज मैं कोई लिखवा नहीं रहा हूं, केवल समझा रहा हूं। क्या मेरी आवाज़ सही आ रही? एक बार सभी साथी यस बोल दो। हाँ, आवाज़ एकदम मस्त आ रही, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ जी बिल्कुल गौतम जी, आपकी बात सही है, लेकिन हमें पूरा गुणा करना ही नहीं तो गुणा का करें। देखिए ये नंबर है ना, अगर इसका इकाई अंक लास्ट में वन है तब इसका आंसर क्या आएगा? इसका इकाई अंक कितना आएगा बताओ? यूनिट डिजिट कितना आएगा बोलिए, कितना आएगा? वन आएगा। कितना आएगा? वन आएगा। यूनिट डिजिट कितना आएगा इसका? वन आएगा। इसका आंसर क्या होगा? वन। कुछ नहीं करना है, सिर्फ देख करके। अगर इकाई अंक जो है वो जीरो है इस पे, इस जगह पे वन है, फाइव है या सिक्स है, तो उसका आंसर बिना क्वेश्चन हल किए आप उत्तर बता दोगे, वही उत्तर आएगा बस, जो वहां पे रहेगा। अन्नू पांडे, गौतम, राहुल, डीएलपी, विकास, ठीक है। अच्छा, अगर यहाँ पे सिक्स होता तब क्या आता? सिक्स होता तब क्या आता? प्रांजलि कोरी, ठीक है। सिक्स होता तो इसका आंसर सिक्स आता मेरे भाई। कैसे? देखो सिंपल सा लॉजिक है, इसको मैं प्रूफ भी कर देता हूँ। ये सिक्स है ना, सिक्स का घात कितना लगाओगे?
भाई इसको चार से भाग कर रहे हो, शेषफल जीरो आ रहा है ना, जीरो आने पे चार घात लगाते हो, चार घात लगाओ तो छः गुणे छः गुणे छः गुणे छः, छः छक छत्तीस, छत्तीस छक्का, अरे करके देख लो, छः छक छत्तीस, छः त्रिक अठारह, तीन इक्कीस, दो सौ सोलह। फिर इसको छः से गुणा करो, लेकिन छः से करोगे का है, हमें इकाई अंक निकालना है ना, तो इसमें अगर हमें छः से गुणा करना है तो हम लास्ट लास्ट अंक का ही गुणा करेंगे ना, पूरा गुणा करने से क्या मतलब है। तो सिक्स सिक्स या थर्टी सिक्स, इकाई अंक कितना है, छः है ना, छः है ना। इकाई अंक अगर फाइंड करना है, यूनिट डिजिट फाइंड करना है, तो कहीं भी गुणा पूरा नहीं करते हैं। जैसे देखो अगर ये नंबर है, इनका कहा जाए गुणनफल में इकाई अंक क्या होगा, तो आपको इनका गुणा करना ही नहीं है, आपको इसको पकड़ लेना है, चच्चा को इसको पकड़ लेना है, पांच और पांच का गुणा करना पच्चीस हो जाएगा, इकाई अंक पांच आएगा, बस पूरा नहीं गुणा करना है, कोई मतलब नहीं। आकाश श्रीवास्तव समझ में आ रहा है? राहुल वर्मा ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। तो सबको समझ में आई बातें, पक्का अच्छे से समझ में आया ना? तो अब एक और मैं पूछ ही लेता हूं फिर लगे हाथ। एक बार सभी साथी सेशन को लाइक करें जल्दी से। देखिए आप सभी लोग लाइक नहीं कर रहे हो, मजा नहीं आ रही है ऐसे भाई, टूटे हुए दिल की चटनी ना बनाओ तोड़ तोड़ के, और हम्म रहने दो ऐसे जैसे है। चलो लाइक करो सभी फटाफट। हम्म हम्म करना चाहिए आप लोगों को ना। हाँ तो मैं इसमें क्या बताने वाला था, एक क्वेश्चन और देने वाला था। अगर ये फाइव हो गया तब इसका आंसर कितना आएगा? रवि आ रहा कुछ समझ में? हम्म पक्का? तीन जीबी साइज का डाटा, मतलब तीन जीबी डाटा ले चुका है ये क्लास अब तक। तो सभी साथी फटाफट लाइक करो, ऐसे मज़ा नहीं आ रही। ठेंगा दिखाने को नहीं कह रहा हूँ, वहाँ पे क्लिक करके करना। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो ये आप लोग सब लोग कर लेंगे, लिखने वाली चीज़ हम कल लिखवा देंगे। और मुझे उम्मीद है कि आपने लगभग सारी चीज़ें सीख लिया इसमें, ठीक है। और आज क्लास का टाइम भी ख़त्म होता है, ग्यारह बजने वाला है। ये रोज़ जो क्लास का टाइम है वो रात के आठ से नौ बजे के बीच में होती है, याद रखिएगा।
आज लेट हो गया है क्लास, इसलिए इतना टाइम चल रहा है। बाकी इस टाइम डीएलएड का क्लास चलेगा, बीटीसी का चलेगा, पच्चीस तारीख से शुरू हो रहा है, ठीक है। आ, बताएंगे जी, सब बताएंगे गौतम जी, लेकिन स्टेप बाय स्टेप बताने दीजिए ना, नहीं तो ये लोग गड़बड़ हो जाएंगे। तो जिनको नहीं आता कुछ भी उन्हें स्टेप बाय स्टेप चीज़ें सीखनी होगी। किसी को क्लास के बारे में कुछ कहना है तो बोलिए, जो भी बातचीत करनी है जल्दी बताइए, एक मिनट में, एक मिनट के अंदर बोलिए। कुछ भी बोलना है किसी को क्लास के बारे में, टाइम के बारे में, कोर्स के बारे में। आप इसका जाकर के ऐप के अंदर सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, जिसमें आपको पूरा कोर्स सिस्टम से और बेहतरीन तरीके से मिल जाएगा। ये एक प्रकार से आप समझिए कि डेमो देख रहे हैं आप, डेमो में अगर आपको समझ में आ रहा है तो आप जाके इनरोल करें। पीयूष जी हम बहुत अच्छे हैं, बिल्कुल ठीक हैं। हाँ स्टार्टिंग यहीं से होती है तो स्टार्ट ही कर रहे हैं, ठीक है। और किसी को कुछ कहना है बंद करें, बोलिए, कुछ भी कहना है तो बोलिए जल्दी। PVR study ऐप में और एक चीज़ और, जिनको भी रेगुलर क्लास चाहिए, यूट्यूब की क्लास फ्री वाली, वो PVR study को टेलीग्राम पे ज़रूर ज्वाइन कर लें। मैं Telegram channel की लिंक अभी दे रहा हूँ कमेंट में। अगर आपके पास टेलीग्राम ऐप है तो आप डायरेक्ट क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं।